हमें सारी चीजों को छुटकारे के दृष्टिकोण से देखते चले जाना है। हमारे पास में होना चाहिए एक छुटकारे का हृदय। उसका हृदय उसे बनाने में लगा है जो पहले से नीचे गिरा दिया गया है। उसका हृदय तो उस पर लगा है कि जो कुछ भी खोया है उसे वापस प्राप्त करें। यही तो परमेश्वर का छुड़ाने वाला हृदय है। इसका मतलब है कि यीशु की मृत्यु, यीशु के छुटकारा देने वाली मृत्यु का मकसद था कि सब कुछ वापस लेकर आए परमेश्वर के पास में। बहुत महीने पहले, शायद ये तो आखिर में, ये अक्टूबर के आखिर की बात है शायद, मुझे पक्का याद नहीं है। मैं तो बस इस बात के ऊपर मैं सोच रहा था कि हम कैसे प्रत्युत्तर दें अपने जीवन की मुश्किल परिस्थितियों को। जानते हैं, जब जो कुछ भी आप जैसे चाहते हैं उस तरह से आपके जीवन में नहीं होता है। मुझे पता नहीं, शायद हो सकता है आपकी नौकरी या करियर हो, बहुत सी अलग बातें हो सकती है, लेकिन जब सब कुछ आप जैसे चाहते हैं वैसे नहीं होता है, और कई बार तो ये तो बुरा और बुरा और बदतर होते जाता है। और भी ऐसी बहुत सी बातें हैं जिनका हम सामना करते हैं। हम किस तरह से उससे प्रत्युत्तर देते जाएं, हम कैसे एक विश्वासी के नाते अपने जीवन की इन सारी मुश्किल परिस्थितियों को प्रत्युत्तर देते जाएं। और मैं इसके बारे में सोचने लगा, मैं इस बात के ऊपर विचार करने लग गया, और उस समय निश्चय ही मैं इस सच्चाई की ओर खींचा चला गया कि परमेश्वर का हृदय तो अपने स्वभाव में छुड़ाने वाला है। परमेश्वर का हृदय तो अपने स्वभाव में छुड़ाने वाला है। परमेश्वर उसे कभी नहीं छोड़ता जो उसने शुरू किया है। परमेश्वर प्रेम करता और उद्धार देता है सबसे बुरे को भी, किसी भी कीमत पर। जबकि आप और मैं बुलाए गए कि उसके समान हो जाएं, तो जरूरी है कि हमारे पास भी ऐसे छुड़ाने वाला हृदय हो कि जब हम ऐसी परिस्थितियों को देखते हैं अपने जीवन में या दूसरों के जीवन में जो हमारे आसपास रहते हैं, हम उनकी मुश्किलों को देखते हैं, उनकी परिस्थितियों को देखते हैं, हमें सारी बातों को छुटकारे के आंखों से देखते चले जाना है और हमारे पास होना चाहिए छुटकारे का हृदय।
तो आज सुबह हम तीन भागों की सीरीज शुरू करेंगे <laughs> परमेश्वर के छुड़ाने वाले हृदय के बारे में। हम परमेश्वर के छुड़ाने वाले हृदय के बारे में चर्चा करेंगे कि हमारा परमेश्वर स्वभाव में छुड़ाने वाला है। यानी जब सारी बातें बुरी और बदतर होती जाती हैं तो परमेश्वर हेल्प बटन को नहीं दबाता है। <laughs> सब कुछ नियंत्रण से बाहर जा रहा है, सब नियंत्रण से बाहर है, मैं समझ नहीं सकता हूं। वो ऐसा नहीं करता है। परमेश्वर यही तो करता है कि वो हर एक सीमा के पार चले जाता है कि उसे छुड़ाए जो दूर चला गया है। उसका दिल तो इस पर लगा है कि वो उसे बदले जो पूरी तरह से राख के जैसे दिखता है। उसका हृदय इस पर लगा है कि उसमें से कुछ सुंदर निर्माण करे। Bible यही तो कहती है कि वो राख के बदले में सुंदरता देता है। उसका हृदय उसे बनाने में लगा है जो पहले से नीचे गिरा दिया गया है। उसका हृदय तो उस पर लगा है कि जो कुछ भी खोया है उसे वापस प्राप्त करें। यही तो परमेश्वर का छुड़ाने वाला हृदय है। मैं विश्वास करता हूं परमेश्वर चाहता है कि उसके लोग होने के नाते हम भी वही हृदय लेकर चले, छुड़ाने वाला वो दिल हम में रखते जाएं। तो जब हम अपने खुद के जीवन में परिस्थिति को देखते हैं या आसपास के लोगों के जीवन में परिस्थिति देखते हैं, हम उन्हें देखते जाएं, छुड़ाने वाली आंखों से, छुड़ाने वाले हृदय से उन्हें देखते जाएं और हिम्मत हार कर ये न कहें कि अरे ये चला गया, तुम्हारे लिए कोई आशा नहीं, स्वर्ग में मिलेंगे। <laughs> नहीं, क्योंकि परमेश्वर ने हमें न्योता दिया है कि हम उसके सहकर्मी हो जाएं। हमें परमेश्वर के इस छुड़ाने वाली क्रिया को समझना होगा, किस तरह से परमेश्वर आगे बढ़कर इन सारी बातों को वापस छुड़ा लेता है, मदद करता है कि हम वापस पाए वो महिमा जो खो दी थी, उन्हें फिर बनाता है, उन्हें फिर पाता है। परमेश्वर ये सब कैसे करता है? क्योंकि हम उसके साथ में सहकर्मी हैं। हम इस छुड़ाने वाली क्रिया को समझना चाहते हैं कि हम परमेश्वर के सहकर्मी हो जाएं और उसके छुड़ाने वाले कामों को लेकर आए, चाहे ये हमारे जीवन में हो या हमारे आसपास के लोगों के जीवन में। चलिए छुटकारे के बारे में कहें, ये छुटकारा जो है ये सच में क्या है? और जब हम नए नियम में देखते हैं, ऐसे बहुत से ग्रीक शब्द है जो निरंतर उपयोग किए गए हैं और उनका अनुवाद किया गया छुड़ाना या छुटकारा। और खास करके इस शब्द का नए नियम में उपयोग किया गया, इस समझ के साथ में उपयोग किया गया कि किसी गुलाम को खरीद लेना, वहां पर उसके छुटकारे की कीमत देकर उसे ले लेना और उसके कारण वो गुलाम आजाद हो जाता है। अगर कोई गुलामी में चला गया है, उन पर अधिकार किया जाता है, सताया जाता है, उन्हें दबा कर रखते हैं और उनके साथ में गलत व्यवहार होता है, उनके साथ में सब कुछ पूरी तरह से गलत होती जाता है। लेकिन कोई वहां पर आता है, छुटकारे का पैसा देता है और उन्हें आजाद करता है। यही है छुटकारा।
पुराने नियम में भी ऐसा ही है। यहाँ पर बहुत से हिब्रू शब्द उपयोग किए गए हैं पुराने नियम में, छुड़ाने के लिए, छुटकारे के लिए, ये सब। लेकिन उन शब्दों में देखिए, यही तो विचार है। ये कहता है छुड़ा लेना किसी व्यक्ति को या किसी संपत्ति को जो कर्जे में बेच दी गई थी। मतलब कर्जे में यहाँ पर कुछ ले लिया गया, कई बार लोगों को या कई बार कुछ चीजों को, लेकिन उसे छुटकारा देना, उसे कर्जे से बाहर लेकर आना, यह है छुटकारा। या छुटकारा बंधुआई से, विनाश से, या नुकसान या खतरे से बचाकर रखना, इसे समझा जाता है छुटकारे के रूप में, या या अनचाही परिस्थिति से छुटकारा पाना। कुछ गलत हो गया है, लेकिन पूरी तरह आजाद होना उस अनचाही परिस्थिति से। और हम इसे करते हैं किसी अलौकिक हस्तक्षेप से, जैसे कि उसके छुटकारे के लिए दाम चुकाना या उसके बदले में कुछ काम करना, जैसे कि बलिदान करना। यही है छुटकारा। यानी देखिए छुटकारा क्या है, जब ऐसा कुछ हट जाता है अपने असली उद्देश्य से, योजना, उद्देश्य और डिजाइन से, और आप उसे छुड़ाते हैं, उसे ले लेते हैं, उसे वापस लाते हैं, तो आप कह रहे हैं यही तो है छुटकारा। कुछ गलत हो जाता है, आप उसे वापस लाते हैं और जैसे होना चाहिए था उसमें लेकर आते हैं, वही तो है छुटकारा। क्या आप समझ रहे हैं? और परमेश्वर चाहता है कि बिल्कुल इसी तरह से काम करते जाएँ। जब सब नियंत्रण से बाहर जाता है, परमेश्वर हमेशा इसे देखता है कि कैसे उसे छुड़ा ले, कैसे इसे वापस लेकर आए, फिर से अपनी जगह रखे, इसे कैसे आ, छुड़ा ले, आजाद करे जिसमें भी वो पहले बंधा है। चलिए कुछ वचनों को देखते हैं, यहाँ पर बुनियाद रख रहे हैं। इफिसियों अध्याय एक वचन नौ और दस, Bible ये कहती है, क्योंकि उसने अपनी इच्छा का भेद उस भले अभिप्राय के अनुसार हमें बताया जो उसने अपने आप में ठान लिया था कि समयों के पूरे होने का ऐसा प्रबंध हो कि जो कुछ स्वर्ग में है और जो कुछ पृथ्वी पर है, सब कुछ वो मसीह में एकत्र करे। जो कुछ स्वर्ग में और जो कुछ पृथ्वी पर है, सब वो मसीह में एकत्र करे। तो पौलुस कहता है कि परमेश्वर हम पर यह प्रकट करता है अपनी इच्छा का वो भेद। इसका मतलब ये कि अब तक उससे, अब तक उसे समझा नहीं गया है। अब ये भेद प्रकट किया गया, उसने हमें ये बताया है कि परमेश्वर क्या कर रहा है। परमेश्वर यही कर रहा है कि समयों का जो पूरा होना है उस समय में, यानी ये जो बाहरी, ये बाहरी रूप में ये जो पूरा जो समय है, इस बीच में जो, जो कुछ भी हो रहा है, परमेश्वर काम कर रहा है कि वो सारी चीजों को वापस इकट्ठा करें अपने लिए। तो लूसीफर के बलवे के बावजूद और मनुष्य के पतन के बावजूद परमेश्वर क्या कर रहा है? वो इसी के लिए काम करते जा रहा है। सब कुछ वो अपने पास वापस ला रहा है कि सबको वापस उसी स्तर पर लेकर आए जो उसने शुरू में उद्देश्य रखकर बनाया था। परमेश्वर उसके लिए काम कर रहा है।
तो निश्चय समय आएगा, परमेश्वर अलग करेगा उस शैतान और दुष्ट आत्माओं को और उन्हें अलग करेगा जिन्होंने उस, उसका इनकार किया, उद्धार के संदेश का और उद्धार के लिए उसके प्रयोजन का, और वो सब कुछ वापस लेकर आएगा अपने उस असली मकसद के डिजाइन की ओर। वो उसके लिए काम कर रहा है। मैसेज Bible इस तरह से बताती है, ये कहती है इफिसियो एक दस, ये तो बड़े समय की योजना है जिसमें सब कुछ उसी में लाया जाएगा, उसी में सब कुछ जोड़ दिया जाएगा, मतलब मसीह में सब कुछ उस गहरे स्वर्ग में और इस पृथ्वी पर का सब कुछ। परमेश्वर इसी के लिए काम कर रहा है, उसके पास बड़ी योजना है। आमेन। कुलुस्सियों अध्याय एक वचन बीस यही बात तो हमें बताता है। ये कहता है उसके यानी यीशु के द्वारा सब वस्तुओं का अपने साथ मेल कर ले, उसके द्वारा उसके क्रूस पर बहाए हुए लहू के द्वारा मेल मिलाप करे, चाहे वे पृथ्वी पर की हो चाहे स्वर्ग की हो। यानी परमेश्वर अब यहां पर यही कर रहा है कि वो सारी बातों को, सारी चीजों को अपने साथ मेल कर रहा है, और ये क्रूस के द्वारा। इसका मतलब कि मसीह की मृत्यु, मसीह के छुटकारा देने वाली मृत्यु का मकसद था कि सब कुछ वापस लेकर आए परमेश्वर के पास। क्या आप समझ रहे हैं? तो जब आप अपने जीवन को देखते हैं और कहते हैं मेरे जीवन में ये सब परमेश्वर की इच्छा से नहीं है और इसे जैसे होना वैसे नहीं, चाहे ये धन हो या आपकी नौकरी हो, परिवार, घर या आपके बच्चे हो या जो भी हो, या ऐसा नहीं है। सुनिए, मसीह मरा कि ये सब कुछ जो है वो परमेश्वर के साथ में मेल मिलाप कर ले। ये परमेश्वर की इच्छा है कि देखे कि सब कुछ छुड़ाया गया है, उसे वापस मिला है, और परमेश्वर चाहता है कि हम उसके हृदय को लेकर चले। हाँ प्रभु, मैं चाहता हूं कि सब छुटकारा पाए, वापस आए। मैसेज Bible में कुलुस्सियों एक बीस जिस तरह से बताया है, ये बहुत दिलचस्प है। केवल इतना ही नहीं, इस सारे संसार के जितने भी टूटे हुए चीजें हैं जो बिखर चुकी हैं, लोग, चीजें, जानवर और यहां तक कि एटम्स, वो पूरी तरह से फिक्स होते हैं और पूरी एकता के साथ में एक साथ फिट हो जाते हैं। ये केवल उसकी मृत्यु, मसीह की मृत्यु से, उसका लहू जो क्रूस पर बहाया गया था। हर एक चीज जो दिखाई देती है कि अभी ये बिखर चुकी है, ये पूरी तरह टूटी है। सुनिए, परमेश्वर चाहता है कि इसे पूरी तरह फिक्स करे और वापस लेकर आए, और इसके लिए उसने प्रयोजन किया है क्रूस पर मसीह की मृत्यु के द्वारा ही। यानी परमेश्वर छुड़ाने वाला है। वो हिम्मत नहीं हारता किसी भी बात के लिए। वो देखते रहता है कि इसे कैसे वापस लेकर आए, इसे वापस कैसे प्राप्त कर ले, उसके उद्देश्य की महिमा, उसके उद्देश्य के डिजाइन के लिए। वो छुड़ाने वाला है। और इसलिए, और हम यहाँ पर यही करने की कोशिश करेंगे इन तीन रविवार को, जैसे इन तीन भागों के संदेश को देखेंगे। सबसे पहले हम लेना चाहते हैं परमेश्वर के हृदय को, छुटकारे के हृदय को, कि हमारे जीवन की हर एक परिस्थिति में हम ऐसे ही प्रत्युत्तर देंगे। परमेश्वर तो स्वभाव में छुड़ाने वाला है, चाहे कितनी भी गड़बड़ी हो, कितनी भी बातें गलत हो, तो इसमें से निश्चय कुछ न कुछ बहुत सुंदर लेकर आएगा।
कि तू मेरे इस विपत्ति और विनाश को मेरी मंजिल में बदल देगा, कि परमेश्वर तू इसे ले लेगा, इन सारे टूटे हुए भागों को, और इसे तू वापस जोड़ देगा, और तू अपने गीत गाएगा और अपने संदेश को मेरे जीवन के द्वारा घोषित करेगा, क्योंकि तू छुड़ाने वाला है। और यही बात होगी हमारे साथ के लोगों के साथ, और जब लोग हमारे पास में आते हैं कि हम उन्हें प्रत्युत्तर देंगे परमेश्वर के छुटकारे के हृदय के साथ। चाहे सभी लोगों ने उनसे सारी आशा छोड़ दी हो, लेकिन फिर भी हम उनके साथ में खड़े रहेंगे और कहेंगे कि देखो, एक परमेश्वर है जो तुम्हारा छुड़ाने वाला है और यही तुम्हारे लिए सब कुछ बदल देगा। हम छुड़ाने वाले होंगे जिस तरह से हम अपने आसपास के लोगों के साथ में मिलकर काम करते हैं। आमीन। प्रभु के दिल को हम लेना चाहते हैं और फिर हम सीखना चाहते हैं कैसे उसके साथ काम करें इस छुटकारे की क्रिया में। हमारे खुद के जीवन में, हमारे आसपास के दूसरे लोगों के जीवन में हम यही करेंगे आने वाले हफ्तों में। देखिए, आज सुबह मैं ये बताना चाहता हूं कि हम देखेंगे यहाँ पर Bible में छुटकारे की महत्वपूर्ण ऐसी कहानियों को जहां परमेश्वर अपने हृदय को यहाँ पर प्रकट कर रहा है, अपने छुड़ाने वाले हृदय को अपने लोगों को बता रहा है, उन्हें ये समझाने में मदद करना चाहता है कि देखो, मैं तुम्हारा छुड़ाने वाला हूं और चाहे कुछ भी क्यों ना हो जाए, यही मेरा मकसद है। मैं चाहता हूं कि सब कुछ मेरे लिए छुड़ाया जाए। वो इसके बारे में बताता है। हम कुछ को देखेंगे इन छुटकारे की कहानियों को। पहला तरीका है कि परमेश्वर अपने लोग इज़राइल के साथ में किस तरह से व्यवहार करता है। और जैसे आप नए नियम को पढ़ते हैं, यहां पर एक स्पष्ट संदेश हम यहां पर देखते हैं कि जैसे परमेश्वर के लोग अब्राहम को जैसे उसने चुना और उसके वंश के द्वारा किस तरह से वो काम करने लगता है कि संसार के देशों तक वो पहुंचे। ये लोग तो ढीठ थे, कड़ी गर्दन वाले और बलवा करने वाले। मैं बताऊं, यही तो वो लोग थे। और देखिए, बार बार समय समय पर वो गड़बड़ी करती और वो कुछ गलत करते और वो काम करते जो परमेश्वर ने उनके लिए कभी नहीं चाहा। वो खुद गड़बड़ी में गिर जाते और बार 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 परमेश्वर आता कि छुड़ाए। परमेश्वर आता है कि उन्हें बाहर निकाले। परमेश्वर आता है कि उन्हें छुड़ाए। परमेश्वर आता है कि उन्हें फिर बनाए। बार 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 उसने ये किया और वो उन्हें बताता है कि मैं ही तुम्हारा छुड़ाने वाला हूं। चाहे कितनी भी बार वो गड़बड़ी कर ले, वो आता है। उनमें से कुछ जिसे हम अच्छी तरह से जानते हैं, और अवश्य उनमें से एक है उनकी गुलामी। वो मिस्र की गुलामी में थे। जब वो मिस्र में गुलाम थे, परमेश्वर आता है अद्भुत रीति से वो उन्हें आजाद करता है उस गुलामी से, और पूरा देश बाहर आता है गुलामी में से बस एक रात में।
केवल परमेश्वर ही ऐसा कर सकता है। और वो आज़ादी से बाहर निकले और अपने प्रतिज्ञा के देश की ओर जाने लगे। और यहाँ पर देखिए, हम यहाँ पर पढ़ते हैं निर्गमन पंद्रह तेरह में ये कहता है, अपनी करुणा से तूने अपनी छुड़ाई हुई प्रजा की अगुवाई की, अपने बल से तू उसे अपने पवित्र निवासस्थान को ले चला है। वो मिस्र से बाहर आते हैं। ये तो परमेश्वर का छुटकारे का काम था, वो उन्हें बाहर लेकर आता है, वो जिस बंधन में थे उससे। भजन संहिता अठहत्तर वचन पैंतीस ये इस बात के बारे में बताता है कि वो अक्सर जाकर गलत काम करते हैं और फिर ये कहता है उनको स्मरण आता था कि परमेश्वर हमारी चट्टान है और परम प्रधान परमेश्वर हमारा छुड़ाने वाला है। वो कहते ओ परमेश्वर हमारा छुड़ाने वाला है, हमें मदद कर प्रभु, और वो उन्हें बाहर लाता। लेकिन सच्चाई ये है कि परम प्रधान परमेश्वर ही हमारा छुड़ाने वाला है। क्यों ना अपने हाथों को आप उठाकर इसे कहे, परम प्रधान परमेश्वर मेरा छुड़ाने वाला है। वो सारी बातों को छुड़ाता है मेरे जीवन में। वो उन्हें खोलता है, पुनर्गठन करता है और उन्हें वापस लेकर आता है निश्चित महिमा के लिए, यीशु के नाम में, आमेन। परमेश्वर आपका छुड़ाने वाला है, वो आपका छुड़ाने वाला है। परम प्रधान परमेश्वर आपका छुड़ाने वाला है। और एक बात हम देखते हैं परमेश्वर के लोगों के बारे में सच्चाई कि जब वो बेबीलोन की बंधुआई में चले गए थे, फिर से ये उनकी खुद की गलती थी। मूर्ति पूजा और मूर्ति पूजा के कारण वो बंधुआई में चले गए सत्तर साल तक। परमेश्वर उन्हें छुड़ाता वापस लाता है। यशायाह की किताब तो सच में बहुत ही अद्भुत किताब है। इसमें बहुत से सत्य हैं, छुटकारे के बारे में बहुत से सत्य हैं और परमेश्वर को छुड़ाने वाला कहाँ गया है। इस किताब में कुल मिलाकर तेरह बार और परमेश्वर उन्हें याद दिलाता है कि मैं तुम्हारा छुड़ाने वाला हूँ, चाहे उन्होंने कुछ भी क्यों न किया हो, कुछ भी गलती क्यों न की हो, मैं तुम्हारे साथ हूँ। चलिए देखते हैं। यशायाह तिरालीस में एक उदाहरण है, तिरालीस एक और दो। ये कहता है, इस्राएल तेरा रचने वाला और हे याकूब तेरा सृजनहार यहोवा अब यूँ कहता है, डर मत, क्योंकि मैंने तुझे छुड़ा लिया है, मैंने तुझे नाम लेकर बुलाया है, तू मेरा ही है। जब तू जल से होकर जाए मैं तेरे संग रहूँगा, और जब तू नदियों से होकर चले तब वे तुझे न डुबा सकेगी, जब तू आग से चले तुझे आँच न लगेगी और उसकी लौ तुझे न जला सकेगी। तुम मेरे लोग हो, मैं तुम्हारा छुड़ाने वाला हूँ, मैंने तुम्हें छुड़ाया है और मैं तुम्हारा छुड़ाने वाला हो जाऊँगा बार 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 फिर से। परमेश्वर खुद को प्रकट करता है छुड़ाने वाला। छुटकारे की दूसरी कहानी है वो देखिए, परमेश्वर ने अपने लोगों के जीवन में निश्चित किया, यहाँ पर समाज में, लोगों में। तो जब परमेश्वर निर्देश देता है लोगों को, वो बताता है कि कैसे वो अपना जीवन जिए एक समाज के रूप में। वो उनके प्रतिदिन के जीवन में कुछ बातें रखता है उनके सामाजिक जीवन में, जो ये दर्शाएगा उसके हृदय की ओर, और वो उसके हृदय को प्रकट करेगा। आज हम दो बातों को देखेंगे और ये केवल परमेश्वर का हृदय ही नहीं, लेकिन ये सच में दिशा दिखा रहे हैं यीशु मसीह की ओर।
और उनमें से एक तो ये है जुबली का वर्ष। परमेश्वर ने अपने लोगों को यही बताया, और आप इसके बारे में लयव्यवस्था अध्याय 25 में पढ़ते हैं। उसने अपने लोगों से कहा, सुनो, हाँ, पचास साल में एक बार उनचासवें साल के अंत में पचासवां साल तो तुम्हारे लिए वो साल होगा जुबली का साल। जुबली के साल में मैं चाहता हूँ तुम यही करना। हर एक गुलाम को आजाद कर देना चाहिए। हर एक भूमि जो कि कर्जे में ले ली गई है उसे वापस दिया जाए, उसके असली स्वामी को दी जाए। ये तो साल है जुबली का, ये साल है पुनर्गठन का इस पूरे देश में। तो फिर जब पचासवां साल आता तो सातवें महीने में वो तुरही फूका करते थे, घोषणा करते थे जुबली की, और उस समय हर एक गुलाम आजाद होता। हर एक भूमि जो कि ले ली जाती थी कर्जे के कारण वो वापस दी जाती उसके असली मालिक को। तो चलिए कल्पना करते हैं उनचास साल तक कोई मनुष्य वो वो बहुत ही गरीब हो जाता है और फिर और वो चले जाता है। हमने शब्द उपयोग किया गुलामी का, चलिए आधुनिक शब्दों में कहें कि वो एक बॉन्ड पर साइन करता है, मैं तुम्हारे लिए काम करूँगा अगले इतने साल तक। अब जैसे वो काम करता है और पैसा कमाता है, वो आज़ाद व्यक्ति जैसे कहीं पर नहीं जा सकता क्योंकि उसने एक बॉन्ड पर साइन किया है। तो फिर जुबली का ये साल आता है और उस साल ये सारे बॉन्ड कैंसिल हो जाते हैं। अब आप एक आज़ाद व्यक्ति हो जाते हैं, पैसा कमाया, आज़ादी से जिए। या यदि किसी की किसी की ज़मीन को छीन लिया गया था, कर्जे को चुका नहीं पाए और इसके कारण वो ज़मीन ले ली गई थी, जुबली के साल में ये ज़मीन उन्हें वापस दे दी जाती थी। तो परमेश्वर कौन सा संदेश यहाँ पर बता रहा है? वो कह रहा है, देखो मैं परमेश्वर हूँ जो छुड़ाता है, और मैं चाहता हूँ कि ये जो है ये हमारे समाज का भाग हो जाए। मैं चाहता हूँ कि तुम भी छुड़ाने वाले हो जाओ, जिस तरह तुम एक दूसरे के साथ काम करते हो। एक दूसरे को कभी न सताना, किसी को जिंदगी भर अपने गुलाम बनाकर नहीं रखना, ऐसे नहीं करना। उन बातों को अपने पास नहीं रखना जो किसी और का है और उसके कारण, अपने दुर्भाग्य के कारण वो इसे नहीं पा रहे हैं, उनसे इसे दूर न रखना। मैं चाहता हूँ कि सब कुछ उन्हें वापस मिल जाए।
ये मेरा दिल है। चलिए लय व्यवस्था 25 में से कुछ वचन पढ़ते हैं कि हम इसके बारे में विचार को जान लें। वचन 10 कहता है, लय व्यवस्था 25:10 कहता है, और उस 50वें वर्ष को पवित्र मानना, इसे पवित्र मानना और देश के सारे निवासियों के लिए छुटकारे का प्रचार करना। वो वर्ष तुम्हारे लिए जुबली कहलाए, उसमें तुम अपनी अपनी निज भूमि और अपने अपने घराने में लौटने पाओगे। इस जुबली के वर्ष में तुम अपनी अपनी निज भूमि को लौटने पाओगे, वचन 13 ये कहता है। और वचन 14, यदि तुम अपने भाई बंधु के हाथ कुछ बेचो या मोल लो तो एक दूसरे पर अंधेर न करना। वो जुबली के वर्ष की घोषणा क्यों करता है? क्योंकि वो चाहता है देश में कोई भी सताव नहीं होगा। मैं चाहता हूं तुम आजादी में जियो। आगे देखते हैं वचन 39 और 40। फिर तेरा कोई भाई बंधु तेरे सामने कंगाल होकर अपने आप को तेरे हाथ बेच डाले तो उससे दास के समान सेवा न करवाना। वो तेरे संग मजदूर या यात्री के समान रहे और जुबली के वर्ष तक तेरे संग रहकर सेवा करता रहे। तब वो बाल बच्चों समेत तेरे पास से निकल जाए, वो तेरे पास से निकल जाए और अपने कुटुंब में और अपने पितरों की निज भूमि में लौट जाए। ये परमेश्वर का हृदय है, पुनर्गठन, छुटकारा। देखिए, सुंदर बात यह है कि इस जुबली साल के बारे में पूरी बात, ये तो सच में एक क्लू था। पता नहीं कितने लोग जानते हैं ब्लूज क्लूज। <laughs> जब जोशुआ रूत बढ़ रहे थे, आप निश्चय ही उन वीडियो को देखते जाएं, वो हर जगह क्लू रखते थे। तो परमेश्वर ने क्लू रखा। ये कुछ महान बात की ओर दिखा रहा है। जब प्रभु यीशु मसीह आया, लूका अध्याय 4 वचन 18 और 19 में, वचन 19, जब उसने अपनी सेवकाई शुरू की तो उसने ये घोषणा की, मैं आया हूं कि प्रभु के प्रसन्न रहने के वर्ष का प्रचार करूं। मतलब यह है कि मैं इस बात की घोषणा करने आया हूं, परमेश्वर के जुबली वर्ष का प्रचार करने। हम हैं परमेश्वर के इस जुबली के वर्ष में। ये ऋतु है, ये समय है पुनर्गठन के लिए। यीशु हमारे लिए बस यही होने के लिए आया था। वो तो परिपूर्णता है उस जुबली के वर्ष की, जहां सब कुछ फिर से वापस दिया जाएगा। ये परमेश्वर का हृदय है। हमारे साथ में इस प्रोग्राम में जुड़ने के लिए धन्यवाद। और हम विश्वास करते हैं जैसे हमने इस, इस सीरीज को शुरू किया है परमेश्वर के छुटकारे के हृदय के बारे में, आप निश्चय ही प्रोत्साहित होंगे और आप अपने विश्वास में बल पाएंगे कि आप विश्वास करें कि परमेश्वर अपने छुटकारे के काम खोलें इन सारी परिस्थिति पर, मुश्किलों पर और जिन लोगों के लिए आप विश्वास कर रहे हैं उन पर, चाहे आपका परिवार हो या फिर आपका बड़ा मित्र परिवार हो, निश्चय परमेश्वर के छुटकारे का काम जरूर होगा।
हम प्रोत्साहित करते हैं कि आप हमारे चर्च की वेबसाइट पर लॉग करें और यहाँ पर हमारे पास बहुत से स्रोत हैं जिनका आप उपयोग कर सकते हैं, फ्री डाउनलोड कर सकते हैं, चाहे संदेश हो या फिर पब्लिकेशन हो, आप वीडियो भी देख सकते हैं। इन चीज़ों का आप उपयोग करते चले जाएँ और आप अपने विश्वास में बढ़ते चले जाएँ। चलिए प्रार्थना करते हैं इसके पहले कि ये प्रोग्राम को हम खत्म करें। हमारे आज इस प्रोग्राम के अंत में पिता, हम धन्यवाद करते हैं कि तू ऐसा परमेश्वर है जो अपने स्वभाव में ही छुड़ाने वाला है। हम प्रार्थना करते हैं परमेश्वर कि तू अपने छुटकारे की सामर्थ को यहाँ पर खोलेगा। जो लोग ये प्रोग्राम देख रहे हैं इनके जीवन में, जिस क्षेत्र में छुटकारा और पुनर्गठन देखना चाहते हैं, ये सिर्फ वापस पाए पिता, तेरी सामर्थ बहती चली जाए और निश्चय महान सामर्थ्य काम हो इन लोगों के जीवन के इस क्षेत्र में, ये छुटकारा पाए। हम धन्यवाद देते हैं तो अपने वचन को साबित करेगा जैसे वचन बढ़ता है, यीशु के नाम में। आप फिर से हमारे साथ जुड़ जाएँ जैसे अगले हफ्ते हम परमेश्वर के छुड़ाने वाले हृदय को देखेंगे। और तब तक याद रखिए, जियो जिंदगी यीशु जैसे। अब हमारे पास नया एपीसी पब्लिकेशन है, निंदा नहीं, और परमेश्वर का छुड़ाने वाला हृदय Hindi में उपलब्ध है। इन किताबों की फ्री कॉपी पाने के लिए हमें पत्र लिखें। यदि आप भारत से हमें फोन कर रहे हैं तो हमारे टोल फ्री नंबर पर फोन कर सकते हैं, और यदि भारत के बाहर से फोन करते हैं तो हमारे मोबाइल नंबर पर फोन करें। आप हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं www.apcwo.org। आप इन पब्लिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं और दूसरे Hindi स्रोतों को भी पाएं कि आपकी आत्मिक यात्रा में ये आपकी मदद करें।
मेरी ये बुलाहट है कि मैं नमक और ज्योति बनूं।
मैं इस परिवार का भाग हूं जो मुझे इस आज्ञा को पूरा करने में मदद करता है। मेरे पास अपनी नौकरी है, लेकिन प्रभु वचन का अध्ययन करने के लिए मैं हमेशा जिज्ञासा रखता हूं। हम जीवन के अलग-अलग भागों के अलग विद्यार्थी हैं।
मैं ऐसे वातावरण में सबसे अच्छा करना चाहती हूँ।
यह मुझे मौका मिलता है कि मैं आगे बढ़ूं और सेवकाई करते चले जाऊं।
ऐसी परंपरा जिसमें अभिषिक्त अगुवों का उंडेला जाना होता है।
मैं उत्तमता का लक्ष्य रख सकता हूं क्योंकि यह परमेश्वर की सबसे सुंदर डिजाइन है।
मैं प्रभाव डालने के लिए तैयार की गई हूँ।
आए
खोजें।
और पूरा करें। एकेडमिक ईयर 2016 में इन कोर्सेज के लिए एडमिशन इस समय खुले हैं। जुलाई महीने में दो साल का full time course APC Bible college Bangalore में शुरू हो रहा है। अक्टूबर महीने में शॉर्ट टर्म कोर्स Hindi में वाराणसी उत्तर प्रदेश में होगा और अक्टूबर में शॉर्ट टर्म कोर्स उड़िया भाषा में बहरमपुर में शुरू हो रहा है। इन कोर्स के बारे में और दूसरी जानकारी पाने के लिए कृपया कर हमारे टोल फ्री नंबर पर हमसे संपर्क कीजिए one eight hundred three hundred double zero double nine eight. हमारे मोबाइल नंबर पर संपर्क करें double nine four five seven zero nine triple seven या zero eight zero six five six one zero eight two three पर। आप हमें ईमेल भेज सकते हैं contact at A P C W O dot O R G पर। इन कोर्स के लिए एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड किए जा सकते हैं हमारी वेबसाइट से। हमारी वेबसाइट से A P C W O dot org slash Bible college से।